हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आप लोगों को देखाना जा रहा हूँ, तंदूरीयस्टब कोचा किस तरह से बनता है, कैसे बनता है, इसे हम होन में आप बिल्कुल घर भी बनाया करके खा सकते हैं, यह से कोई लोग सोते हैं, न है किसे मतलब नहीं खाया, कुल्चा नहीं खाया, तो देखिए मैं आप लोग को अदम बेहतरीन तरीका से बता रहा हूँ, आप लोग भी बनाया कर खा सकते हैं, तो चलिए आपको हम देखाते हैं, इस तरह से बनता है, और जो हैसे वीडियो को और शेर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि और भी दूस दाल दिया महिने ग्रेडिंग करके, और यह प्याज है, प्याज को डाल लेना है, हारा मिर्च कटा हुआ डाल लेना है, नमक डाल लेना है, इसमें और जीरा पाउडर डालना है, थोड़ा चाट मसला हो तो चाट मसला डाल दीजिए, नहीं तो नहीं भी चलेगा, काला नमक कुछ के जगह पर डाल सकते हैं कास्तूरी मेथी के जगह पर आप धनिया पता भी डाल सकते हैं यह देखिए यह जो है से डाल दीए थोड़ा और मात्रा में ताकि और अच्छा लए खाने में यह धनिया पता आप डाल सकते हैं जेतना इच्छा हो जेस्ट अनुसार उहीं से हो जाए हो जाए एज़ एज़ कि इनव प्रजब और करते हैं प्रोड़को कि रेसे हो मैं पर कि रेसे हो फाहिए य को शणी हो ती नहां पर लास, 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 लास जैसे किसी के पास तंदूर ना हो, तो वो जो हैसे तावा पर भी बना के खा सकते हैं, तावा पर भी खा सकते हैं, जैसे प्राउठा बनाते हैं गाउ में, उस टाइप के आप सेक करके खा सकते हैं, उसको बोलते हैं कुलचा, जो देहाते बोलते हैं प्राउठा, उसको देख करके निकल जाएगा देखिए इस तरह से दम निकलेगा आपका भी अगर जुला के अंदर में ठोकिएगा तो कर दो कि यह देखिए कितना पहतर ही निकला है तेकने कितना मस्त खुप mushroom देखने में लग रहा है और इस तरह से बटर लगा लेना है जब बटर लगाए या घी लगाए जो भी आपको लगाना है लगाया करके और जो यह से खा सकते हैं अब जो यह सी यह पूरी अच्छी तरह से रेडी हो गया है देखिए अब मैं आपको कैस तरह से यह रंग आया है आपको मैं देखाता यह देखिए तेरे कितना बेहतरीन लग रहा देखने में देखे बहुत ही माज़ाएगा खाने